हेलो दोस्तों, तो आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि एग्रीकल्चर को उन्नीस सौ इक्यानवे के जैसा रिफॉर्म चाहिए, ठीक है। तो ऐसा क्यों कहा जा रहा है, चलिए इस वीडियो में हम आगे देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि जो फाइनेंस मिनिस्टर ने अभी पैकेज दिया है फार्मर लोग को ये कोरोना के दौरान, वो रिफॉर्म करने के लिए और ये बिल्ड करने के लिए एक एफिशिएंट वैल्यू चेन, ओके, जो कि भरो-, भरोसा दिला सके फार्मर्स को कि कुछ उससे रिटर्न वो फार्मर्स पा सकें, और ये जो कंज्यूमर होंगे उनको भी ये भरोसा हो कि वो उन्हें बेटर प्रोडक्ट मिल रहा है बिना उनके जेब में ज़्यादा बोझ पड़े हुए, ठीक है। तो आगे देखते हैं। तो एग्रीकल्चरल सेक्टर इन इंडिया के बारे में हम बात करेंगे। तो in a sense the country is facing in ninety its nineteen ninety one movements in the farm sector, ठीक है। तो अभी भी कंट्री उन्नीस सौ इक्यानवे जैसा हालत फेस कर रहा है, जब प्रॉब्लम बहुत अनप्रेसिडेंटेड है, ठीक है, और पूरे स्टेट्स में है, एक नहीं स्टेट्स में नहीं, सारे स्टेट्स में है, ठीक है, पूरे कंट्री में। और ये लीड कर रहा है अनरेस्ट जो भी कल्टीवेटर्स हैं, ठीक है, जो भी स्टेक होल्डर्स है वो रियलाइज कर रहे हैं सॉल्यूशन जो वर्क करे कि बेस्ट पैच वर्क जो प्रोवाइड करे, ठीक है, वो पाइलिंग अप मिसरीज हो सके सेगमेंट ऑफ द इकोनॉमी और शेयर ऑफ द जीडीपी कर सके प्रोग्रेसिवली कमिंग, ठीक है, supplier of the credit. Agricultural package में अभी क्या दिया गया है दौरान कोविड नाइन्टीन का, चलिए देखते हैं। तो फाइनेंस मिनिस्टर ग्यारह मेजर पॉइंट उन्होंने डिस्कस किया था, उसमें एट जो मिसलिनियस आइटम के लिए है, जिसमें रेंज करता है one lakh crore of for building agricultural infrastructure के लिए, two rupees five hundred crore for bee keeping and another rupees five hundred crore for tomato, onion, potato and other fruit and vegetables. तो दोस्तों ये जो कदम उठाए गए हैं ये अच्छे डायरेक्शन की ओर कदम उठाए गए हैं, मगर अब कैसे होगा उसका डिटेल अभी नहीं है। जब इम्प्लीमेंट होगा, जब फल इसका आने लगेगा तभी पता चलेगा। तो जो मोस्ट स्कीम्स है गवर्नमेंट का, जो प्रोजेक्ट करना है डबल फार्मर इनकम का जो दो हज़ार बाईस तक, ठीक है, वो कंप्लीट हो जाएगा ninety nine irrigation project two thousand nineteen के rate of less than fifty percent से, ठीक है। तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट नाइनटीन फिफ्टी फाइव होता क्या है, बैकग्राउंड हम थोड़ा जा चले जाते हैं। तो ये होता है कि ये इनैक्ट किया गया था नाइनटीन फिफ्टी फाइव में, और तब से ये गवर्नमेंट को रे, रे, गवर्नमेंट इसको रेगुलेट करता है प्रोडक्शन, सप्लाई और डिस्ट्रीब्यूशन करने में, ठीक है, जो भी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट होता है। और इसे डिक्लेयर किया गया है एसेंशियल, ठीक है, in order to make them available to consumer at fair prices, ठीक है।
और ये जो लिस्ट ऑफ आइटम इसके अंदर आता है, जैसे कि drugs, fertiliser, pulses, edible oils, petroleum, petroleum products. और सेंटर इसको इंक्लूड किया है न्यू कमोडिटीज, जिसमें है अराइजेज और list once the situation improve, ठीक है। तो वो सेंटर के हाथ में पावर है। और जो ई सी ए है, एसेंशियल कमोडिटी एक्ट, वो प-, कंज्यूमर को एक प्रोटेक्शन दिलाता है, ठीक है, जिसके कि इरेशनल स्पाइक्स इन प्राइसेस, कि कोई भी चीज़ का कमोडिटी का दाम ज़्यादा बढ़ाना, बढ़ाया ना जाए। और ये गवर्नमेंट जो इन्वोक किया जाता है umpteen times to ensure adequate supply, ठीक है। ये क्रैक डाउन करता है होर्डर्स, होर्डर्स और ब्लैक मार्केटर्स को, ठीक है। और ये another side of the story हम देखेंगे कि almost all crops are seasonal, ठीक है। तो राउंड क्लॉक सप्लाई के लिए और हम देखेंगे कि रिफॉर्म्स जो रिलेट किया गया था amending the essential commodity act 1955, तो जो रिलेट करता है amending the essential commodity act वो 1995 का, वो ब्रिंग करता है सेंट्रल लेजिस्लेशन जो कि अलाउ करता है फार्मर को कि वो अपना फसल बेच पाएँ किसी को भी, ठीक है, और आउटसाइड एपीएमसी, ठीक है ना, और मंडी यार्ड जो भी सरकारी जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट होता है सरकारी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। और ये बैरियर फ्री होता है, इंटर स्टेट ट्रेड कर सकते हैं। और ये क्रिएट करता है legal framework to contract farming, और buyer can assure a price to the farmer at the time of sowing, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का मेथड आ जाता है। और ये जो ई सी ए है 1955 का, ये रूट करता है defence of India rules of 1943। और ये मिड 1960 में ये बैक टू बैक ड्रॉट जो आया था, ठीक है, 1951 के बाद, उसके दौरान भी, और इंडिया जो फॉल बैक किया था P L four four hundred eight, uh, imports किया था वीट यूएस से, और कंट्री जो levelled sheep to mouth economy उसको कहा गया था, ठीक है। और अभी India largest exporter of rice है in the world and the second largest producer of both wheat, wheat and rice after China. जो ग्रेनरीज है हमारे ओवरफ्लो होता हो रहे हैं अभी, ठीक है। आवर लीगल फ्रेमवर्क ऑफ 1950 वो डिस्करेज करता है प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट स्टोरेज में, और ये इससे वो पुट स्टॉक कर सकता है लिमिट ऑन एनी ट्रेडर और प्रोसेसर और exporter at the drop of a hat. और एज अ रिजल्ट वो कंट्री लैक्स स्टोरेज फैसिलिटी, वो फार्मर जो ब्रिंग कर सकता है produce to the market after harvest, often a glut and prices plummet, ठीक है। और ये बहुत लूज करता है because of lack of storage facilities. और ये अमेंडेड अमेंडमेंट जो अनाउंस हुआ था वो इम्प्लीमेंट करने के लिए right spirit will remove this road block and help both farmers and consumers, ठीक है। और ये, ये प्रिवेंट करेगा वेस्टेज ऑफ एग्री प्रोड्यूस जो कि होता है स्टोरेज फैसिलिटी और ट्रांसपोर्टेशन में।
तो ये सेकंड जो है वो प्रपोजल प्रपोज किया गया था जो सेंट्रल लॉ के अनुसार कि फार्मर को सेल कर सकते हैं any one outside the APMC yard, वो ब्रिंग कर सकता है ग्रेटर कंपटीशन अमंगस्ट बायर और lower the mandi fee and commission for arhatiyas commission agents, और रिड्यूस कर सकता है सेसेस जो स्टेट गवर्नमेंट इम्पोज करते हैं एपीएमसी मार्केट में फार्मर्स के अंदर। और ये फार्मर्स सफ़र करते हैं मार्केटिंग करने में अपने प्रोड्यूस का जो भी प्रोडक्ट होता है, जो भी एग्रीकल्चरल या फ्रूट्स। तो एपीएमसी जो मार्केट्स है वो बिकम मोनोपोस्टिक विथ हाई इंटरमीडिएशन, ठीक है। वहाँ पर ये प्रॉब्लम बहुत क्रिएट होता है cost. The propose law will जो है वो ओपन करेगा चॉइसेस फार्मर के बीच में, और वो हेल्प करेगा उनको कि उनको बेटर प्राइस मिले, ठीक है, और उन्हें इनकम, उनका इनकम थोड़ा इम्प्रूव हो। और अगर बैरियर हटाया जाए इंटर स्टेट ट्रेड और बढ़ावा दिया जाए ट्रेड को इंटर स्टेट ट्रेड में, तो मूवमेंट हो सकेगा एग्री गुड्स का, और लॉ जो लीड करता है बेटर इंटीग्रेशन ऑफ प्राइसेस का, और ये फार्मर को हेल्प करेगा कि एक रीजन से दूसरे रीजन में अपना प्रोडक्ट पहुंचाने का, ठीक है, और लोअर प्राइसेस में भी मिल जाएगा कंज्यूमर को। तो India will have one common market for agri produce finally. वो जो थर्ड पॉइंट है वो है कि जो लीगल इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया जाएगा कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को, और उससे एश्योरेंस होगा price to the farmer, time of sowing उनको दिया जाएगा जो भी कॉन्ट्रैक्टर रहेंगे, और वो हेल्प करेगा कि क्रॉपिंग डिसीजन को बेस्ड ऑन फॉरवर्ड प्राइसेस, ठीक है। तो नॉर्मली जो हमारे फार्मर हैं वो पिछले साल जब देखते हैं पिछले साल के प्राइसेस, तो जब भी पिछले साल का प्राइसेस देखते हैं उसी के अनुसार हमारे जो किसान भाई हैं वो सीड्स को सो करते हैं उतना ही अमाउंट में। अगर उनको अच्छा पिछ, पिछला साल दाम मिला तो वो अगले साल और करने और ज़्यादा प्रोड्यूस प्रोड्यूस करने पे थोड़ा सा इनकरेज रहते हैं। और न्यू सिस्टम जो है मिनिमाइज़ करेगा मार्केट रिस्क, ठीक है। तो बिना रिस्क के ही जो फार्मर है आराम से अपने प्रोडक्ट को उगा के सेल कर सकते हैं, इसलिए ज़्यादा अमाउंट में वो करेंगे तो जो कि फिर जीडीपी में कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होगा। और हालांकि जो ये ब्रिंग करेगा सम, सम सप्लीमेंट्री नोट्स, ठीक है, ऑप्टिमल रिजल्ट ये देगा। और बिग बायर्स और जो प्रोसेसर है जैसे एक्सपोर्टर्स और ऑर्गेनाइज रिटेलर्स, वो इंडिविजुअल फार्मर को एफिशिएंट प्रोपोजिशन देगा, ठीक है। तो देखते हैं आगे कि ये जो है वो they need to create a scale and for that building farmer producer organisation based on local community interest is a must, ठीक है। लोकल कम्युनिटी में एक फार्मर फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाना पड़ेगा और वो डिसाइड करेंगे सब चीज़। तो ये हेल्प करेगा ensure uniform quality, lower transaction cost, also ये इंप्रूव करेगा bargaining power of farmer via larger buyers, ठीक है। ये नाबार्ड जो है वो इंश्योर करेगा कि ऑल जो फूड फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन रहेगा वो उसमें वर्किंग जो कैपिटल रहे सेवन परसेंट इंटरेस्ट रेट के साथ रहे, और जो रेट रहेगा फार्मर के लिए वो खुद क्रॉप लोन्स का है। फिलहाल जो मोस्ट ऑफ द जो डिपेंड करते हैं माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन में और गेट लोन उनको मिलता है अठारह से बाईस परसेंट इंटरेस्ट रेट में, और ये इंटायर जो बिजनेस हाई कॉस्ट होता है, ठीक है, उनका। और ये जो वन नीड टू अंडरस्टैंड, सब समझना पड़ेगा कि जो एक्स्ट्रा बर्डन है उनके बीच में वो इंक्रीज करता है जो उनका जो प्रोडक्ट है वो उस पर, तो उसके कारण वो सेल नहीं कर पाते हैं उतना दाम में, तो वो फिर प्रॉब्लम उनके लिए हो जाता है। तो चलिए दोस्तों इस टॉपिक का कंक्लूजन देखते हैं कि गवर्नमेंट जो है श्योरली उनको एक विलिंगनेस होना चाहिए इस चीज़ में, और एक राइट पाथ पे एक डिजर्व कम्प्लीमेंट्स जो कर रहे हैं होना चाहिए। और ये एग्रीकल्चर जो है एक स्टेट सब्जेक्ट है और जो हिंडर करता है, ठीक है, materialisation of these reforms on the ground. Therefore जो है in order to make India's farmer truly Atmanirbhar और self-reliant, जो भी मोदी के प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा बोला गया था, तो ये नीड करता है फॉलो करना इथोस ऑफ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, ठीक है। और ये रिफॉर्म जो अनाउंस किया गया था वो हार्बिंजर करेगा major changes in agri marketing. और ये जो रिफॉर्म है वो अनाउंस किया गया था harbinger marketing in 1991 movement of economic reform for agriculture, but ये सेलिब्रेट किया गया। चल चलिए देखते हैं कि अभी सेलिब्रेट नहीं करना है। तो धन्यवाद दोस्तों इस चैनल को देखने के लिए, वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।